तो दोस्तों मैं मिलाना चाहता हूं आज हमारे पास दो स्टुएंट है इनका बैज कंपलीट हो गया है अब आज लोग अपने नाम और एक लोग जो रहने वाले यह अपना नाम और यह रहने वाले हैं और यह राजिस्तान के रहने वाले हैं है और दोनों लोग पूरा बैश के लिया है पूरा फुल डे ट्रेणिंग लेते थे सुबह आठ बजे से करके साम च्छेवेश तक लास करते थे और एक साथ ही रहते थे होस्तिल में रहते थे पूरा दिनार क्लास करते थे पुरा प्रेटिकल करते जो बी सिखा जाता था उसक लेने के लिए आना चाहेते हैं तो बिल्कुल आ सकते हैं वेलकम होंता और अपना एक्सपीडियन्स आपके साथ में सेयर करेंगे कि कैसे इन्होंने ट्रेंग लिया है मेरी तरफ से इनका बहुत अच्छा डिस्पॉंसर आए कि महलों सीखने में लोगों बहुत अच्छी में एक हेकर जो भी सारी चीजह सिखाई कहीं है उनको पूरा च्छे समझा है और पूराज जी तो मेरे पास मेरे पहले स्ट्रेंट में बात करता हूं दिनेश करके हमारे पार पहले स्ट्रेंट थे और वह भी राजिस्तान से रहने वाले थे वह इनके रिलेटिव है उन्होंने जब को सीख गए थे आज उनकी अपने मोबाइल फोन रिपेरिंगे बहुत अच्छी दुपान है उनका ब्रोसर दिखाईए मैं आपको फोटो सीख कर गए और उनका रोल नंबर भी फट है आज उनकी मोबाइल फोन दे पेरिंगे दुपान है बहुत अच्छी दुपान अपने रन कर रहे हैं जब उन्होंने पूरा सफलता परुवक अपना काम जिया काम करने के बाद यह देखिए मैं वरोसर दिखाता हूं यह दिने इस तरीके से मेरे पास बहुत सारे लोग आते हैं वह पूरा सीख करके जाते हैं और सीखने का सबस्टे पहली पर प्रोसेस क्या है बेकल बेता है वी में रहता है तक हम लोग दूसरे को अच्छे समझा सके हैं वह लोग फैमली छोड़ कर कि इतना दूर हमाजे पास सीखने के लिए उनको कोई दिक्ता ना है निके बहुत सारे भी विससवा बहुत सारह यहां जाकर अच्छी तरीके से काम करें और बात और क्या नहीं लगेगा और अपडेट हो करके जा सकते हैं और कभी कोई प्रॉब्लम आती है तो आपको हमेसा के लिए आपको सपोर्ट करेगा आपको अपना चुछ बताइए कि आपको यहां पर कैसा रहा है क्या क्या सारी चीज़ें शीख चुके हैं और शीखने बाद आंगे क आपको प्लान करें कि किस तरह के सीख क्या काम करेंगे यह उत्तर प्रदिगा सबसे अच्छा इंस्ट्यूट है और इस तरह की पड़ाया हुआ सब समझने आता है और यहां से जाने के बाद सीखने के बाद हरे बहुत जूरी है मार्केट में चारो तरफ देखना बहुत ज किस तरीके से लोग काम करेंगे और कखेल जी को मैं कहना चाहता हुँ कि सार काफी साल कर रहते हैं जोड़ कर दोने काम चेहा हुआ है और बीच मेरे पास सीखने आया थे पांदा बीस दिन दिन चले घे एसे कि आप एसे अचानक नहीं चोड़के जा सकता कि चोड़के जा तो अपनी जगह पर को दूसरे बंदों को स्टेट करके जाओ तब आप जा सकते हो तो यह पिर मेरे पास से गए और फिर उसको स्टेट करके फिर 15-20 दिन के बाद फिर आप वापस आए आप सर बताइए दा कि लोगों को पता चलिए मैं यह कहना जाता हूं कि जॉब नहीं करो तो बढ़िया अपना विजनेस ही करें कुछ भी गां चाहिए कुछ भी करो मुबाइल का या किसी भी चीज का लैप्टॉप का तो जोब को ऐसी क्या पर इसान्यों तो जोब में सुकून नहीं है जोब में प्रेशर बहुत रहता है पहले क्या काम करते थे आप प्रोफेशन से क्वाल्टी में महां सेंचुरी पेपर बढ़ता वहीं चौप करते था तो तीरे तीरे इसकी वीडियो देखते था था फड़ा फिर अपने घर में इस्टुमेंट लिए उससे चलाया लेगे उससे समझ में यादा है जब कोई सम चाहिए बहुत अच्छी बात है आप अच्छा सी करके जाएं अच्छी तवीके से काम करें और मेरी तरफ से बहुत सारी विश्यस है और आप आप है यह दूनों दोस्त है रहने वाले राजिस्तान के रहने वारे हैं पेटेनी वहां निकलो तभी अस्टियत परदा चलते ह है जर्म तो सारी चीज़ें एक जैसी होती है बाहां निकलने के बाद ही दोफ्त बनते हैं बाही बनते हैं सब लोग बनते हैं और एक अच्छा इंवार्टमेंट क्रियेट होता है कि आदमीं को यहीं एक लाइब होती है आदमीन सीखता है शीखता इसलिए आँगे बढ़न मैं मेरा नाम हम प्रिकास है मैं राजस्तान से रहने वाला हूं मुझे यहां बेजने के लिए हमारी संप्रक में देनेश जी थे वो लंबे समय से सर के बारे में बता रहे थे मैंने आने का बहुत परियास किया लेकिन जैसा समय नहीं वेट पाया कि मैं सर के संप्रक में आ खेच ले आई आपको भी बताना जाता हूं कि यहां बहुत सरलता से हर चीज को खोल कर उसके बारे में बताया जाता है जिसे आप आप पढ़ सकते हो और आगे बढ़ सकते हो इसे मेरा यही आपसे बात सीथ है। तो मेरे पास से दोनों आपको संभिट हो गया हैं और इनों ने जो भी नहीं किया हैं और जो इनों ने जो मेरे पास जो आप प्ढ़ी अन्गी निकलता हैं। कि भार नहीं गया लेकिन जब से एक बी दिन गर्स भार में नहीं गया, क्योंकि यहां का माहूल है वो यह इतना friendly है कि किसी को कोई problem कोई दिक्कष नहीं है हमारे पास जितने साथ है लोग सीखने के लिए आते हैं वो सभी लोग एक दूसरे को कॉपरेट करते हैं तब कहीं न कहीं हम लोग अच्छा सीख करके जाते हैं और कोई प्रॉब्लम को दिक्कत नहीं आते हैं माँ कैसे दूसरी पाद कहाल करें हैं यहां के लोकरिट हैं सबसे पहली बारूम को मिनैंने मार्केट करें एसी मार्केट क सबसे बड़ी एफिक्क्र क्या होता है यहां पर आपके बार कोई भी मॉबाइल फोन आता है खराब हो जाता तो इस्पेरिमेंट के लिए बच्चा दो मिनट में भाग करके जाता है जैसे आगी आगी मॉबाइल फोन में सॉप्टर डाल रहते उसके यह खराब था फोन कनेक्ट नहीं हो रहा था इस्टोड ने कहा मार्केट में बैठने का मतनब रहता कोई भी चीज खराब होगे भाग लेंगे उसको लगा थेख कर देंगे हम पो एक अच्छा इस्पेरिमेंट मिलेगा तो यहां पर जो भी साइटिशन जो लोग सीखते हैं यह उनको सीखने का प्लस पेडिविट यह मिलता है मार्केट में सारा सामान, सारा टूल, सारा पार्ट, सब चीज available है यहाँ पर बहुत सारे मोबाइल फॉन रेपेरिग होने के लिए आते हैं तो रेपेरिग होने का फैता यह रहता है क्यों Infact 과 अमेढ़ फैरेटिकल मिलता है तो स्कसराइब चाहिए कि अभुवा है करना मोबाइल फॉन थे कैसेarter करका रहता है। वाभी सारी चीजहे चीशनी के ज़रु पड़ाल होती है kijken। कि किया हमारे पास आदमी को ऑद केंगता है कोती है। इस मोबाईल फॉन लगा लगा है आप इसका लख खोल दीजी तो हम लोग बच्चों को सामने मोबाईल फॉन को लॉक्षे हो professionals लोग कों खोल बच्चों सीखना मिलता हैं तो इन दोनों से जाकर गया तो मिल सकते हैं या मैं कर कोई नमबर चाहिए तो मैं आपको नमबर भी शेयर कर दूँ आप लोग बात कर सकते हैं कि कैसा सीखे गए हुए क्या सारा माहौल है सारी जोच को समझ सकते हैं तो दोस्तो आकी वीडियो में इतना ही जाना